तो स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पे, अ, Practice set, अ, 2.6, अ, अ, शुरू किया है और इसमें मैंने पहला क्वेश्चन लिया है। ये वर्ड बेस्ड प्रॉब्लम है और यहाँ पे डिफ़िकल्टी जो रहती है मैं पहले तुम्हें बताता हूँ कि इसमें इक्वेशन बनाना आसान नहीं होता है और उससे तुम, अ, यहाँ पे क्वेश्चन, अ, बहुत सारे स्टूडेंट्स का, अ, गलत आ जाता है। तो पहले हम लोग इसे इक्वेशन बनाना मैं तुम्हें सिखाता हूँ, फिर इसके बाद में मैं उसे सॉल्व करना कैसा है वो जानते हैं। तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन ऐसा है, products of an Pragati's age 2 years ago and 3 years hence, uh, is 84, and then find the present age. तो हमें प्रेजेंट एज पता नहीं है प्रगति का, तो लेट, uh, हम लोग लेते हैं let present age, present age of Pragati, uh, be x लेते हैं ईयर्स। अभी तुम्हें पहली जो कंडीशन दी है वो दी है, आ, प्रगति एज 2 ईयर एगो, 2 बरस पहले उसका एज क्या रहेगा। ओके, आ, एज 2 ईयर एगो क्या रहेगा, तो वो आएगा, आ, एक्स माइनस टू। और, आ, उसके बाद में दिया है age 3 years, uh, after, age 3 year after, तो तुम्हें पता है उसमें ऐड हो जाएगा तो एक्स प्लस 3 आएगा। उसका प्रोडक्ट दिया है, प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लिकेशन होता है, तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन, कंडीशन से तुम्हें लिखना पड़ता है दोनों का प्रोडक्ट है, मतलब इसमें प्रोडक्ट है तुम्हारा x minus two multiply x plus three, और वो कितना दिया है तुम्हें, तो 84 दिया है, 84। तो तुम यहाँ तक आ गए। पहले तुमने प्रगति का एज माना, 2 बरस पहले उसका एज माइनस हो जाएगा आज के एज से, तो एक्स माइनस टू, 2 बरस बाद उसका एज प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे 3 है तो यहाँ पे 3 हो जाएगा। तो इसे तुम्हें प्रोडक्ट्स में लेना है, तो x minus two multiply x minus three. तो अभी तुम्हें इसे मल्टीप्लिकेशन करना है, तो पहला देखो मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, पहला तुम पहली टर्म ले लो और उसे मल्टीप्लाई दूसरी टर्म करो प्लस थ्री, बचे हुए माइनस टू ले लो, उसे भी एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करो इक्वल टू एटी फोर।
अभी देखो यहाँ पे, आ, x से अंदर मल्टीप्लाई करना है, x मल्टीप्लाई x हो जाएगा x square plus x multiply three हो जाएगा three x minus two x हो जाएगा यहाँ पे टू एक्स और माइनस यहाँ पे हो जाएगा सिक्स इक्वल टू एटी फोर। अभी यहाँ पे देखो Quadratic equation, अ, के लिए हमें एक्स स्क्वायर मिला है और यहाँ पे थ्री एक्स से टू एक्स जाते हैं तो खाली प्लस एक्स मिलता है और, अ, ये जो, अ, माइनस सिक्स है ये, अ, अगर यहाँ पे तुम्हें लेना है तो 84 को राइट साइड से लेफ्ट साइड में लेते हो तो माइनस हो जाएगी और दोनों को ऐड करोगे तो माइनस नाइन्टी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट माइनस नाइन्टी लिखता हूँ इक्वल टू जीरो। तो ये हो गया हमारा Quadratic equation. अभी इसे मुझे सॉल्व करना है। देखो स्टूडेंट्स ज़्यादा करके फैक्टराइज मेथड इस्तेमाल करो, पहला देखो इसे फैक्टराइज मेथड से सॉल्व करना पॉसिबल है क्या, फिर तुम फैक्टराइज मेथड इस्तेमाल कर सकते हो। जो मैंने तुम्हें आ, यही लेसन में फैक्टराइज मेथड मैंने तुम्हें सिखाई है कैसा करने का है वो। तो इसे मैं लेता हूँ अभी x square plus x minus ninety equal to zero. तो मुझे माइनस नाइन्टी फैक्टर बनाने, आ, अगर देखो उसमें एडिशन होनी चाहिए वन, क्योंकि यहाँ पे वन है और मल्टीप्लाई होना है माइनस नाइन्टी। तो अगर मैं टेन और नाइन लेता हूँ, और मैंने तुम्हें पहले ही बताया था अगर यहाँ पे मेरा प्लस साइन है तो मुझे बड़ा नंबर प्लस और छोटा नंबर क्या लेना पड़ता है माइनस, क्योंकि मैं यहाँ पे मेरा माइनस नाइन्टी है। टेन मल्टीप्लाई नाइन होता है नाइन्टी और माइनस आएगा यहाँ पे तो माइनस नाइन्टी। तो यहाँ पे x square plus ten x minus nine x minus ninety equal to zero. यहाँ पे देखो अभी एक्स में दोनों में से एक एक्स कॉमन निकालता हूँ, इसमें एक्स बचेगा, यहाँ पे प्लस टेन बचेगा। यहाँ पे अगर मैं नाइन कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे एक्स बचेगा, यहाँ पे ये नाइन कॉमन आता है तो आ, अंदर बचता है प्लस टेन, फिर इक्वल टू आएगा जीरो। यहाँ पे आएगा अभी दो कॉमन ब्रैकेट मिले तुम्हें एक्स प्लस टेन और दूसरा x minus nine equal to zero. तो यहाँ पे अभी मैं सॉल्व करता हूँ इसे, x plus ten equal to zero और x minus nine equal to zero. तो यहाँ पे x equal to minus ten आएगा और एक्स इक्वल टू नाइन आएगा। लेकिन देखो यहाँ पे हम लोग एज निकाल रहे हैं और एज तो कभी माइनस होता नहीं है, तो तुम यहाँ पे, आ, यहाँ पे रीज़न देना पड़ेगा, but age is cannot negative, वो निगेटिव नहीं होता है तो तुम्हें इसे so x is not equal to minus zero, तो बचा क्या है एक्स इक्वल टू नाइन। तो तुम्हारा जो present age of the of Pragati है वो क्या रहेगा nine year. Therefore present age of Pragati is 9 year. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स, हाँ, ये करना बहुत ज़रूरी होता है कि जो तुम यहाँ पे सॉल्व करते हो तो तुम्हें यहाँ पे रीज़न देना पड़ता है। हमेशा तुम्हें एक वैल्यू माइनस मिलती है, एक वैल्यू प्लस मिलती है और तुम्हें माइनस वैल्यू को निकालना पड़ता है और जो बचता है वो तुम प्रेजेंट एज करके। एक क्वेश्चन पूछा गया है, इसके जैसे और क्वेश्चन मैं एक सॉल्व करता हूँ। ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें 10 क्वेश्चन है ऑल टुगेदर। सभी क्वेश्चन अलग-अलग टाइप के हैं जिसमें, आ, तुम्हें थोड़ी सी मेथड चेंज करनी पड़ती है। तो मैं यहाँ पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके दे रहा हूँ और एक दो क्वेश्चन, फिर उसके बाद में अगर तुम्हें चाहिए तो मैं कमेंट बॉक्स में मुझे बोल दीजिए, मैं तुम्हें बाकी क्वेश्चन भी सॉल्व कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं सेकंड क्वेश्चन ले रहा हूँ अभी। हाँ, तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन लिया है। क्वेश्चन यहाँ पे देखो, the sum of square of two consecutive even natural number numbers is 244, find the numbers. देखो टू नेचुरल नंबर कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है एक के बाद एक आने वाले, जैसे कि 2 4 है, 4 के बाद में 6 है, 6 के बाद में 8 है, तो ये कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर है, इवन नेचुरल नंबर है। तो यहाँ पे तुम्हें वो फाइंड आउट करने हैं, ऐसे नंबर दिए नहीं हमें तो हमें पहले इसे मानना पड़ेगा। देखते हैं यहाँ पे let, uh, first, uh, even natural number be x, मैंने x माना है उसे, तो ऑफकोर्स सेकंड जो आएगा वो x प्लस टू आएगा, क्योंकि दो नेचुरल नंबर जो होते हैं उसमें 2 का डिफरेंस होता है। तो second even natural number be x plus two. अभी तुम्हें तुम्हारे पास दोनों भी नेचुरल नंबर हो गए, तो कंडीशन क्या दिया है, सम है अकॉर्डिंग टू कंडीशन, या तुम बाय कंडीशन भी लिख सकते हो। जो कंडीशन तुम्हें यहाँ पे दी है, आ, तुम्हारे, आ, प्रॉब्लम में, उसे तुम्हें लेना पड़ता है। क्या हो सकता है, सम का मतलब होता है एडिशन, और, आ, दूसरा दिया स्क्वायर ऑफ, स्क्वायर का मतलब होता है एक्स का स्क्वायर और x plus two bracket square. यहाँ पे एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस टू स्क्वायर, और कितना दिया तुम्हें 244। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट क्या होता है कि तुम यहाँ तक आए तो बहुत सारा तुम्हें, आ, समझो कि तुम आंसर के पास पहुँच गए हो। आ, तो देखो अभी मैं यहाँ पे यहाँ से सॉल्व कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं एक्स स्क्वायर ऐसे लिखेगा, इसे मैं थोड़ा अलग से तुम्हें सॉल्व करके दिखाता हूँ। ये जो है वो एक्स प्लस टू स्क्वायर है, जैसे कि तुम्हें पता है formula x plus a plus b square equal to a square plus two a b plus b square. वैसे यहाँ पे आएगा x square plus two multiply two multiply x plus two square, तो ये होता है x square plus four x plus four. तो ये हमें यहाँ पे अप्लाई करना है। तो मैंने यहाँ पे तुम्हें वो सॉल्व करके दिखाया, मैं ये टर्म सीधा यहाँ पे लेके आता हूँ, x square plus four x plus four equal to two forty four. तो ये समझना ज़रूरी है कि हमें पर्टिकुलर ऐसा ब्रैकेट स्क्वायर आएगा तो हमें ये फार्मूला इस्तेमाल करना है। उसे हम लोग एक्सपेंशन फार्मूलीज में हमने मैंने तुम्हें बताया है, या तुम देख सकते हो मेरा दूसरा भी वीडियो है उसमें मैंने एक्सपेंशन फार्मूलीज में आ, सभी फार्मूले अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके बताए। तो यहाँ पे देखो ये जो है हमारा इक्वेशन अभी ऐसा हो गया है। तो यहाँ पे x square plus x square होता है टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पे फोर आ जाएगा और ये जो राइट साइड में है टू फोर्टी फोर है वो लेफ्ट में आ जाएगा तो माइनस टू फोर्टी फोर हो जाएगी इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे two x square plus four x और टू फोर्टी फोर से अगर फोर जाते हैं तो माइनस टू फोर्टी आता है इक्वल टू जीरो। ये हमारा Quadratic equation हो गया है। अभी हमें उसे सॉल्व करना है। तो यहाँ पे तुम्हें माइनस टू फोर्टी मल्टीप्लाई यहाँ पे अगर टू करोगे तो यहाँ पे नंबर ज़्यादा हो जाएगा, तो इसे हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं इसको डिवाइड बाय टू करके। तो देखो मैं डिवाइड बाय टू करके यहाँ पे x square plus two x minus one twenty equal to zero और यहाँ पे डिवाइडिंग बाय टू ऐसा लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे तुम्हारा इक्वेशन छोटा हो गया है। अभी तुम्हें फैक्टर बनाने हैं तो माइनस वन ट्वेंटी के, तो यहाँ पे ट्वेल्व मल्टीप्लाई मैं टेन ऐसा फैक्टर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरा मल्टीप्लिकेशन माइनस है लेकिन यहाँ पे टू प्लस है तो मुझे यहाँ पे प्लस लेना पड़ेगा, ये माइनस लेना पड़ेगा। अभी देखो यहाँ पे मैं वापस ये इक्वेशन फिर लिखता हूँ, x square plus twelve x minus ten x minus one twenty equal to zero. यहाँ से मैं कॉमन एक्स निकालता हूँ तो यहाँ पे एक्स बचता है प्लस यहाँ पे ट्वेल्व बचेंगे, माइनस टेन निकालता हूँ तो एक्स प्लस यहाँ पे ट्वेल्व बचेंगे इक्वल टू मेरा आएगा जीरो। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ। अभी यहाँ पे कॉमन जो टर्म्स है x plus twelve plus x plus twelve वो आ जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस ट्वेल्व, और दूसरा जो है x plus x minus ten, x minus ten equal to zero. तो यहाँ पे फिर हम लेते हैं x plus twelve equal to zero और x minus ten equal to zero. तो यहाँ पे x equal to minus twelve आ जाएगी और x इक्वल टू टेन आ जाएगी। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर निगेटिव नहीं होते, आ, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ but natural number cannot negative. अगर ये नेचुरल नंबर निगेटिव नहीं तुम्हारा नहीं है तो यहाँ पे तुम्हारा x is not equal to minus twelve आ जाएगा, therefore x equal to ten. तो यहाँ पे जो पहला तुम्हारा नेचुरल इवन नंबर है वो आ जाएगा टेन। कॉन्सिक्यूटिव सेकंड क्या आ जाएगा तुम्हारा, ये हो गया फर्स्ट, तो सेकंड जाएगा x प्लस टू है तो आ जाएगा x प्लस टू, मतलब हो जाएगा यहाँ पे ten plus two equal to twelve. So this two Consecutive even natural numbers are 10 and 12। तो यहाँ पे, आ, ये तुम्हारा आंसर है। आ, ये क्वेश्चन वर्ड प्रॉब्लम तुम्हें 3 या 4 मार्क के लिए पूछे जाते हैं। अच्छी तरह से अगर तुम सॉल्व करते हो तो तुम्हें, आ, यहाँ पे भी ये भी क्वेश्चन तुम्हें अच्छी तरह से मार्क दिला सकता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने तुम्हें 2.6, आ, जो प्रैक्टिस सेट है मैंने तुम्हें वो उसमें से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाए हैं। आप अगर चाहे तो दूसरे भी क्वेश्चन मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा। हाँ, मुझे वैसे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में, आ, या आई बटन पे मेरी प्लेलिस्ट देख के तुम बाकी भी वीडियो देख सकते हो जो तुम्हारे मैथमेटिक्स में काम आएंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में तुम्हें अगला लेसन लेके आऊँगा। आ, दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलना, तुम्हारी जो भी डाउट्स है वो कमेंट बॉक्स में भी डालना मत भूलना। नमस्ते।